टैक्स से जुड़ी हर उलझनों को दूर करने के लिए लेकर हम हाजिर हैं आपका पसंदीदा शो टैक्स गुरू, जहां हम नियमों के दायरे में रहकर टैक्स बचाने के बेहतरीन तरीके आपको बताते हैं। नमस्कार, मैं हूं लक्ष्मण राय और हमारे साथ इस बार हैं जाने माने टैक्स एक्सपर्ट शरद कोहली साहब, जो हमारे साथ बैठे हैं। सर, आपका स्वागत है हमारे शो में। और कोहली साहब कई महत्वपूर्ण जजमेंट लेकर के आए हैं जो आपके लिए बेहद काम के हैं और साथ ही साथ टैक्स बचाने के बहुत सारे टिप्स भी हैं। तो कहीं जाइएगा नहीं, क्योंकि हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आपका TDS कंपनी ने काट लिया और सरकार के पास जमा नहीं कराया तो अब आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। त्यौहार या शादी में मिले गिफ्ट्स पर क्या मिल सकता है Income Tax का नोटिस, और साथ में भी बताएंगे कि अगर आप एनआरआई हैं और भारत में प्रॉपर्टी खरीद रहे हैं तो क्या कहते हैं TDS के नियम। इन सारे मुद्दों पर बातचीत करेंगे, लेकिन सबसे पहला, सबसे एक बड़ा मुद्दा जो हर टैक्स पेयर्स के लिए एक चिंता की बात रहती थी अब तक, कई लोग टैक्स गुरू में शिकायत लेकर आते भी थे कि देखिए जी, कंपनी ने हमारा TDS तो काट लिया, लेकिन फिर भी Income Tax के डिपार्टमेंट की तरफ से नोटिस आ रहा है। नोटिस क्यों आ रहा है? क्योंकि कंपनी ने TDS जो काटा हमसे वो Income Tax के पास जमा कराया नहीं। अब Income Tax कह रहा है कि देनदारी तो आपकी बनती थी, चुकाना आपको है, कंपनी ने नहीं चुकाया तो हम क्या करें। तो अब ऐसे फंस जाता था टैक्स पेयर। लेकिन अभी अभी एक जजमेंट आया है जो बहुत ही महत्वपूर्ण है, कह सकते हैं कि ऐसे टैक्स पेयर्स के लिए ऐतिहासिक जजमेंट है जो अब टैक्स पेयर्स को इसमें टेंशन लेने की ज़रूरत है ही नहीं। Income Tax जाने और जिस कंपनी ने काटा वो जाने, टैक्स पेयर्स ने तो दे दिया है, बस इतना साबित करना है। तो आखिर जजमेंट क्या है और इसका फ़ायदा आप कैसे उठाएं, कोहली साहब समझते हैं। कोहली साहब, सबसे पहले तो ये बताइए कि ये जजमेंट क्या कहता है।
लक्ष्मण, सालों से हमारे पास ही टैक्स गुरू में सवाल आ रहे थे जहां लोग शिकायत करते थे हमारा टैक्स काट लिया गया और जमा नहीं कर।
यहाँ तक पिछले एपिसोड में भी आए थे सवाल।
पिछले एपिसोड सालों से आ रहा है और उसमें लाजमी बात है हमारा जवाब ये होता था क्योंकि टैक्स देना तो आपकी जिम्मेवारी है, तो भाई अब कंपनी ने नहीं जमा कराया तो लाइबिलिटी तो आपकी है, तो आप जमा कराइए।
हाँ, हमेशा।
तो उसका इफेक्टिवली दो दो बार, एक तो कंपनी ने काट लिया और एक उस एम्प्लॉय को दोबारा देना पड़ जाता था।
ओ,
तो दिल्ली हाई कोर्ट का किंगफिशर एयरलाइंस जो कि अब बंद हो चुकी है, उसके एक पायलट साहब थे जिनके साथ ऐसा ही हुआ, कंपनी ने जमा कराया, जमा नहीं कराया, काट लिया और उसके बाद केस मामला जो हाई कोर्ट तक पहुंच गया, उन पायलट साहब ने इस मामले को वहां छोड़ा नहीं, उसको पकड़ के रखा, हाई कोर्ट तक ले गए और हाई कोर्ट का यह जजमेंट आया कि अब अगर कंपनी ने आपका टैक्स काट कर जमा नहीं कराया है तो ऐसे में आपकी दोबारा देनदारी नहीं बनती है। मैं समझता हूं कि सैकड़ों के हिसाब से लक्ष्मण ऐसे लोग हैं जो कि ऐसी कंपनियों में काम करते हैं या कर चुके हैं जहां पर उनका टैक्स कटा था, पर हजारों लोग हो सकते हैं, हजारों हो सकते हैं।
हजारों लोग, हजारों लोग।
तो अब उनको मैं समझता हूं ये कोर्ट की जजमेंट उनके लिए एक गाइडेंस का काम करेगी कि उनको अब चिंता करने की जरूरत नहीं।
यहाँ पे दो सवाल मेरे मन में उठा। जब आपने किंगफिशर का नाम लिया तो क्या ये जजमेंट ऐसा तो नहीं कि सिर्फ उन कंपनी के एम्प्लॉय पे लागू है जो कंपनी एनसीएलटी में चली गई हो या फिर दिवालिया हो गई हो या बंद हो गई हो, या फिर नहीं किसी भी कंपनी पे लागू होगा?
देखिए, जजमेंट ये कहता है कि कंपनी ने आपका टैक्स काटा और जमा नहीं कराया, तो यहीं तक आके बात रुक जाती है। ये कहीं स्पेल आउट नहीं किया गया है कि वो एनसीएलटी में चली गई, लिक्विडेशन में चली गई, बंद हो गई, दिवालिया निकल गया वगैरह वगैरह। और आपको मैं ये बता दूं कि टैक्स काट के ना जमा कराना आयकर अधिनियमों के अंतर्गत बहुत बड़ा ऑफेंस माना जाता है।
अब अगला सवाल ये है आपसे कि ठीक है, कंपनी ने नहीं जमा कराया, लेकिन income tax डिपार्टमेंट का नोटिस आ चुका है, कई लोगों के पास आ चुका है, वो अभी जद्दोजहद में हों, क्या करें, कई लोगों के पास आ भी जाएगा हो सकता है, तो ऐसे में टैक्स पेयर्स क्या करें?
जी। देखिए, टैक्स पेयर्स को आपको याद होगा पिछले एपिसोड में आ, मैं जब आया था लक्ष्मण, तो हमने अपील करने के पूरी प्रोसीजर डिस्कस किया था, आपको याद होगा। तो मुझे लगता है कि ऐसे केस में आप अपील में जा सकते हैं। ये भी मामला जो पायलट का मामला है, आपको पता होगा कि असेसिंग ऑफिसर से अपील सीआईटी अपील्स के पास जाती है, वहां से ट्राइब्यूनल के पास जाती है, ट्राइब्यूनल के बाद हाई कोर्ट में जाती है। तो आप इसको अपील में ले जाएं मैटर को, और अपील में जाके इस हाई कोर्ट जजमेंट का आप साइटेशन दें कि माननीय हाई कोर्ट ने ये निर्णय लिया है, तो इसमें आपको उस केस को देखते हुए राहत दी जा सकती
तो इसमें सिर्फ इस हाई कोर्ट के जजमेंट का हवाला दे सकते हैं या फिर हमें income tax डिपार्टमेंट की तरफ से किसी नोटिफिकेशन का इंतजार करना पड़ेगा जजमेंट के आधार पर कि नहीं, उसकी ज़रूरत नहीं होती है?
है। देखिए, डिपार्टमेंट कभी कभी नोटिफिकेशन निकाल देता है, पर इसमें मुझे नोटिफिकेशन की उम्मीद नहीं लग रही है। आप जजमेंट के बेसिस पे हम लोग जब अपील्स वगैरह लड़ते हैं लक्ष्मण, ट्राइब्यूनल में, हाई कोर्ट में, सीआईटी अपील्स में, तो हम उसमें उसको साइटेशंस बोलते हैं।
तो आप कई सारे जजमेंट का हवाला देते
तो ये एक ऐसी साइटेशन है, ये बहुत लैंडमार्क है, क्योंकि आज तक ऐसा फैसला आया नहीं। तो मुझे लगता है कि एक नया तरीके का फैसला और और जैसा कि आपने कहा हजारों लोगों को ये राहत दे सकता है। हमारे ही कितने टैक्स गुरू के दर्शक सालों से, जैसा मैंने कहा, सवाल इस बारे में पूछते रहे।
हैं। चलिए, तो अगर आपके पास भी ऐसा कोई नोटिस आ गया हो या फिर आप भी ऐसे पेच में फंस गए हो कि कंपनी ने या फिर आपके एम्प्लॉयर ने आपसे TDS काट लिया और income tax के पास जमा नहीं कराया, तो अब आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं। ये कोर्ट केस है, कोर्ट केस को आप बिल्कुल यहाँ पे सामने रख सकते हैं, इसका हवाला देकर आप इससे बच सकते हैं। और जैसा कि कोहली साहब ने बताया कि अगर नहीं जमा कराती है कोई कंपनी तो उसके ऊपर भी बहुत भारी पेनल्टी और जुर्माना लगता है, बहुत ही बड़ा अपराध माना जाता है income tax डिपार्टमेंट के, के नियमों के मुताबिक। चलिए अब शुरू करते हैं सवाल जवाब का सिलसिला। सबसे पहले चलते हैं नोएडा, जहाँ से अजय कुमार अग्रवाल साहब हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं। अग्रवाल साहब नमस्कार,
नमस्कार सर।
कैसे हैं आप?
बिल्कुल ठीक है सर।
बताइए क्या उलझन है? टैक्स गुरू बैठे हुए हैं कोहली साहब।
सर आ, सर मेरा सवाल ये है कि मैं पब्लिक सेक्टर एक गवर्नमेंट कंपनी से रिटायर होकर मेरे को एनपीएस के थ्रू टाटा एआईए से annuity income मिल रही है।
जी।
और इसमें जो है मैं ये जानना चाहता हूँ कि इसमें जो सेवेंटी फाइव थाउजेंड का स्टैंडर्ड डिडक्शन है वो मेरे को मिलेगा कि नहीं मिलेगा, इसको मैं सैलरी इनकम करके दिखा सकता हूँ कि नहीं दिखा सकता, क्योंकि जो सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉइज हैं और उनको जो पेंशन मिलती है और जो स्टेट गवर्नमेंट के एम्प्लॉइज हैं उनका तो ड्रॉप डाउन में आता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट वो सैलरी के रूप में दिखा सकते हैं, लेकिन हम लोगों को जो है annuity के रूप में मिलती है, तो इसमें हमें ये पचहत्तर हजार का स्टैंडर्ड डिडक्शन कैसे मिल सकता है, मेरा ये सवाल है।
बिल्कुल।
अग्रवाल साहब, आपके आ, सवाल आ, का जवाब आपके सवाल में ही छुपा हुआ और आपने काफ़ी हद तक उसको लक्ष्मण इन्होंने सुलझा भी लिया है। आ, बिल्कुल अग्रवाल साहब, ये सैलरी नहीं मानी जाती जो annuity आपको मिल रही है।
उसको हम सैलरी काउंट नहीं करेंगे। आपने बिल्कुल ठीक कहा, सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट का वो ड्रॉप डाउन में दिखाता है, उस पेंशन और सैलरी के अगेंस्ट स्टैंडर्ड डिडक्शन मिलती है। पर ये आप annuity है तो annuity को हम सैलरी की डेफिनेशन में नहीं लेते हैं। तो क्योंकि सैलरी की डेफिनेशन में नहीं लेते हैं, इसलिए इस पे बदकिस्मती से आपको स्टैंडर्ड डिडक्शन अग्रवाल साहब नहीं मिलेगी। आप बहुत जानकार लगते हैं और काफ़ी बारीकी से आपने इसको पढ़ा है, इसलिए मुझे जवाब देने में भी आपको आसानी रही।
अग्रवाल साहब, कोई कंफ्यूजन?
सर, मैं ये मैं जानना चाहता हूँ कि जब अभी जो नए सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉई हैं 2014 के बाद में उनको सेंट्रल गवर्नमेंट पेंशन नहीं दे रही है, एनपीएस ही दे रही है, और उनको भी एनपीएस के थ्रू annuity से ही मिलती है, तो क्या उनको भी जो है वो जो annuity मिलेगी उससे नहीं मिलेगा, या केवल हम लोग पब्लिक सेक्टर के एम्प्लॉई हैं इसलिए हमको नहीं?
जी। नहीं, उनको बिल्कुल बिल्कुल ठीक है अग्रवाल साहब, उनको भी नहीं मिलेगा। annuity के थ्रू अगर आ रहा है तो उसमें नहीं मिलेगा। अगर वो पेंशन आ रही है, आउटराइट पेंशन है, तब स्टैंडर्ड डिडक्शन को हम कंसिडर कर सकते हैं। annuity पे उनको भी नहीं मिलेगा, ये मैं आपको जानकारी दे दूं।
बहुत बहुत धन्यवाद अग्रवाल साहब हमसे जुड़ने के लिए। अब चलते हैं नई दिल्ली, जहां से अनिल गुप्ता जी हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं। गुप्ता जी नमस्कार।
हाँ, लक्ष्मण जी और कोहली जी को नमस्कार।
जी नमस्कार, नमस्कार, बताएं।
सर, ये शेयर से जो कैपिटल गेन होता है उसके रिगार्डिंग मेरे क्वेश्चन है छोटे छोटे तीन चार।
जी जी
तो ये कि जो इंफ्रा बॉन्ड में इन्वेस्ट करते हैं उसमें पहले कोहली साहब ने बताया थी कि पचास लाख रुपए की लिमिट है, तो वो पर पर्सन है या पर फाइनेंशियल ईयर है?
जी जी,
जैसे मैं अभी चौबीस के अंदर ले लूँ जनवरी से पहले और फिर अप्रैल पच्चीस के बाद दोबारा इन्वेस्ट कर सकता हूँ उसमें, एक तो ये है।
हम्म,
और एक सेम फाइनेंशियल ईयर में अगर मैं बेचता हूँ तो फिफ्टी लाख अपने नाम और फिफ्टी लाख अपनी वाइफ के नाम इंफ्रा बॉन्ड में इन्वेस्ट कर सकता हूँ या नहीं कर सकता हूँ?
हम्म।
और जो कैपिटल गेन है उसकी पूरी रकम इन्वेस्ट करनी पड़ेगी या जो कैपिटल गेन हुआ है सिर्फ उतना ही इन्वेस्ट करना पड़ेगा?
तो तीन सवाल आपके हैं, इसका जवाब ले लेते हैं, फिर कोई सवाल होगा तो आप पूछिएगा।
चलिए
कोहली साहब,
गुप्ता जी, लक्ष्मण, कहा जाता है कि जब कोई अच्छी और ख़राब खबर देनी हो तो पहले जो है पहले अच्छी खबर देनी चाहिए।
अच्छी खबर देनी चाहिए, या फिर आप खवा खराब खबर देना चाहते थे पहले?
तो पहले नहीं नहीं, मैं पहले अच्छी देना चाहता हूं। तो गुप्ता जी, पहले मैं आपका कॉन्सेप्ट क्लियर कर देता हूं।
अच्छी खबर देना चाहते।
ये पर पर्सन पर एनम होता है और पर ट्रांजैक्शन होता है। मतलब आपने अगर एक कैपिटल गेन का ट्रांजैक्शन दो साल में जा रहा है तो आप दो बार 50-50 लाख का नहीं ले सकते, उस ट्रांजैक्शन पे एक ही बार ले सकते हैं। पर वैसे आप इसको पर एनम ले सकते हैं और पर पर्सन ले सकते हैं। तो ये तो आपके जो क्वेश्चन नंबर दो और तीन था कि आपकी वाइफ के नाम की भी आपने बात करी, वो पर पर्सन है, पर एनम है। पर जो पहला सवाल था आपका, वो अब अब आती है थोड़ी सी जो ख़राब खबर है जो मैं देना चाह रहा था कि शेयर्स पे हुई गुप्ता जी जो कैपिटल गेन की आय है उस पर 54 EC अवेलेबल नहीं है। 54 EC जो 50 लाख तक बॉन्ड में इन्वेस्टमेंट होती है, वो आप केवल प्रॉपर्टी में जब प्रॉपर्टी से होने वाला जो गेन है उसके ऊपर आप ले सकते हैं। तो आप इसके शेयर के ऊपर होने के लिए 112 ए में अब सवा लाख रुपए तक की अलग से डिडक्शन दी हुई है, उसको आप अवेल करें और लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन के जो जो रूल्स हैं वो अप्लाई होंगे। पर 54 ईसी यहाँ पर गुप्ता जी अप्लाई नहीं होगा। तो आपके पहले सवाल का अगर मैं पहले जवाब दे देता लक्ष्मण, तो बाकी के दो सवाल अंग्रेजी में एक शब्द होता है रिडंडेंट हो जाते। तो मैंने, मैं चाहता हूँ गुप्ता जी को कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए जिससे आगे कहीं भी वो प्रॉपर्टी बेचें तो 54
पहले सवाल देते शायद गुप्ता जी दूसरे के जवाब सुनते भी नहीं।
हाँ, तो मैं नहीं, फिर बाकी दर्शकों के भी काम का है, क्योंकि बड़ा अच्छा सवाल है कि पर पर्सन पर एनम पर ट्रांजैक्शन, तीन क्राइटेरिया हैं, तो इनको आगे काम आएगा कभी प्रॉपर्टी बेचेंगे। तो गुप्ता जी मैं उम्मीद करता हूं आपको क्लेरिफाई हो गया होगा और इसको आप हंड्रेड एंड ट्वेल्व ए का बेनिफिट लें, ये 54 ईसी में नहीं जाए।
अब चलते हैं मध्य प्रदेश, जहां से के के मुखोपाध्याय जी हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं। नमस्कार, कैसे हैं आप?
हम ठीक है।
बताएं, क्या सवाल आपके पास है?
हाँ, देखिए हमने एक FD बुक किया था आईसीआईसीआई बैंक का, जिसका पाँच साल के पाँच साल के लिए, जिसके इंटरेस्ट था 5.4 परसेंट।
अच्छा।
जी।
हम्म।
तो एंड इसके जो टैक्सेशन होता है वो ऑन एक्रुअल बेसिस होता है। So that means every year ten percent TDS deduct होता है and after that also twenty percent tax is deposited. Now after three years I cancel the FD.
hmm
So uh, uh, because of the cancellation fees will be uh, cancellation uh, is like one percent penalty and one percent will be reduction because the duration is reduced from five years to three years. So effectively, I am paying two percent interest per, per year for three years, that is six percent.
hmm Hmm
And the duration for which this FD was there for this year is say half half years. Six, uh, so I'll get the interest of 2.7%.
hmm
So effectively for this year, ICICI will pay negative interest of uh, around 3% on my total deposit.
hmm hmm ठीक है।
Now, how the taxation will be done for that?
मुखोपाध्याय साहब, you know since you have premature this FD, इन्होंने FD को पहले से अगर इनकैश करा लिया है तो बैंक लाजमी बात है उस पर काटता है, आप जिसने पीरियड के लिए किए। तो इसकी कहीं मुखोपाध्याय साहब there is no deduction as such, आप इसको कहीं डिडक्शन क्लेम नहीं कर सकते हैं। ये तो जितना आपके पास इंटरेस्ट आया है उसी को आप इनकम में दिखाएंगे, और जो TDS आया है वो आपके 26 एएस में आएगा, उसका आप बाकायदा क्रेडिट लीजिए। मतलब अगर मैं आपके सवाल को दूसरे तरीके से समझ रहा हूं तो आप ये पूछना चाह रहे हैं कि जो आईसी बैंक ने इनके डिडक्शन करी है उसको क्या मैं खर्चे की तरह क्लेम कर सकता हूं, या वो वो नहीं होता है। जितना इंटरेस्ट आया है उतना इंटरेस्ट आप दिखाइए, और जो TDS कटा है, अगर आपको लग रहा है TDS फालतू कट गया है तो उस TDS का आप रिफंड ले सकते हैं।
चलिए, अब तो कोई कंफ्यूजन नहीं है।
No, sir, sir, just query was ki, so the refund will for the previous year or for this year? Like, for example, this year I will get say 3% interest, but I will pay 6% as penalty, so negative 3% will be uh, there. Uh,
हाँ, तो मैं मैं एग्जैक्टली एग्जैक्टली मुखोपाध्याय, मैं मैं मुखोपाध्याय साहब मैं यही आपको बता रहा था कि उस पेनल्टी का कोई क्लेम नहीं है, मतलब कोई उसको एक्सपेंस की तरह आप क्लेम नहीं कर सकते। अगर TDS इस साल में आपका ज़्यादा कटा है और अगर पुराने सालों के TDS में गड़बड़ है तो उसके लिए लक्ष्मण याद होगा हमने 119(2 की बात की थी कि पुराने सालों के अगर आपके रिफंड आपको लग रहा है फंसे हुए हैं तो आप अपने कमिश्नर को, प्रिंसिपल कमिश्नर को लिख के स्पेशल केस में उसको रिफंड क्लेम कर सकते हैं। पर जहां तक करंट ईयर की बात है, वो जो आपको नेगेटिव रिटर्न दिखाई दे रहा है उसके अगेंस्ट जो TDS है उसमें आप रिफंड ले सकते हैं, पर इंटरेस्ट जितना आएगा उतना ही टैक्सेबल होगा।
ये पुराने साल के रिफंड का कुछ टाइम फ्रेम था ना, कितने पुराने?
जी, पाँच साल तक ले सकते हैं जी।
पाँच साल तक के टाइम फ्रेम, तो पाँच साल तक के रिफंड को क्लेम, को क्लेम आप कर सकते अंदर अंदर है, तो कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं है।
और इनका तो पाँच साल के अंदर ही है।
आगे भी कोई कन्फ्यूजन हो तो लिखिएगा हमें tax at Moneycontrol dot com पर, फिर से हम ऐसे ही आपसे संपर्क करेंगे और सीधा आपके उलझनों को दूर करने की कोशिश करेंगे। और फिलहाल वक्त है छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद बताएंगे कि अगर आप एनआरआई हैं और भारत में प्रॉपर्टी खरीद रहे हैं तो क्या कहते हैं TDS के नियम, बताएंगे छोटे से ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं टैक्स गुरू और आपके सवालों के जवाब देने के लिए हमारे साथ बने हुए हैं जाने माने टैक्स एक्सपर्ट शरद कोहली साहब। कोहली साहब, एक सवाल हमारे पास चंडीगढ़ से आया है विक्रम कुमार जी का। ये फोन लाइन पर बने हुए हैं तो उन्हीं से पूछ लेता हूँ सवाल क्या है। विक्रम जी नमस्कार, क्या उलझन आपकी?
नमस्कार जी। हाँ जी हाँ जी, मेरा सवाल ये है जी कि जैसे कि एनआरआई से मैंने प्रॉपर्टी ली है यहाँ पे इंडिया में, तो उसके ऊपर मुझे कितना TDS देना पड़ेगा जी?
नमस्कार नमस्कार। हाँ हाँ हाँ। अच्छा, एनआरआई से आपने प्रॉपर्टी खरीदी है,
हाँ जी।
अच्छा, तो उस पर कितना TDS देना पड़ेगा?
एनआरआई से इन्होंने खरीदी है, मतलब इन्होंने एनआरआई को बेची नहीं, इन्होंने एनआरआई से खरीदी है, तो उसमें तो नॉर्मल जो टैक्स जाता है वो एक परसेंट TDS होता है जो वो आपका काटेंगे।
हाँ, खरीदी है
उल्टा अगर होता लक्ष्मण, ज़्यादातर उल्टा होता है क्योंकि ये तो एक साधारण, क्योंकि ये तो रेजिडेंट इंडिया, इनके इनके केस में एक परसेंट जो TDS कटता है 194 आई में वो कटेगा।
तो इनके केस में क्या होगा कि एक हाँ
पर अगर इससे रिवर्स होता तो फिर सिचुएशन थोड़ी कॉम्प्लिकेट हो जाती है <clears throat> क्योंकि उसमें तो बीस परसेंट कटता था।
कॉम्प्लिकेट हो जाता।
अब जब से कैपिटल गेन साढ़े बारह परसेंट हुआ है तो अब साढ़े बारह परसेंट कटना। मैंने देखा कुछ हाल में डील हुई, लोग बीस परसेंट ही काटे जा रहे हैं, वो ये भूल गए कि रेट चेंज होगा। तो आपके केस में तो क्योंकि आप खरीदार हैं, वो बेचने वाले हैं और खरीदार की जिम्मेवारी जिम्मेवारी दूसरी तरफ से बनती है, तो एक परसेंट ही TDS इस पर अप्लाई होगा। अगर रिवर्स होता तो फिर सिचुएशन कुछ और होती।
तो विक्रम कुमार जी सिर्फ एक परसेंट TDS कटेगा, अब तो कोई कंफ्यूजन नहीं है इसमें?
नहीं, कंफ्यूजन नहीं, मैंने यहाँ पे कंफर्म करा था जी, जो हमारा यहाँ पे सीए है उन्हों, उन्होंने बोला कि अगर एनआरआई सेलर है और हम जैसे बायर है तो 14.30% उन्होंने बोला है।
हम्म हम्म फोर्टीन पॉइंट थर्टीन परसेंट नहीं,
हाँ जी।
14.30 परसेंट तो कोई रेट नहीं है, क्योंकि या तो 20 परसेंट होता था जो आप साढ़े बारह परसेंट है, साढ़े बारह पे हो सकता है वो सरचार्ज लगा के 14.3 कैलकुलेट कर रहे हो, पर इसमें वो भी इन पे नहीं बनता है।
लेकिन वो भी इन पे नहीं बनता है।
आप एक बार फिर से विक्रम जी उनको डबल चेक कर लीजिए, उनको बोलिए पूरी तरह से एक बार थरली इसको चेक कर लें और चेक करके आप दोबारा इसको कंफर्म कर लें।
हो सकता है चूंकि जैसा कि कोहली साहब ने बताया कि एनआरआई के ऊपर ही देनदारी बनती है 12.5 परसेंट, उसमें सरचार्ज मिला के 14 पॉइंट्स कुछ परसेंट बनता होगा, लेकिन वो एनआरआई जो बेच रहा है उस पर जिम्मेदारी बनती है, आप पे नहीं बनती, आपके सिर्फ एक परसेंट की बनती है।
जी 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 बन सकता है। तो आप इसको एक बार दोबारा से मैं विक्रम जी को सलाह दूंगा, एक बार फिर से चेक करिए और कंफ्यूजन हो तो एक बार फिर ये हमारे पास दोबारा एक दफ़े अच्छे से चेक करके।
चलिए अब एक और मुद्दा है, वो है ख़ासतौर से दिवाली के मौके पे आप में से कई लोगों के पास अच्छे खासे गिफ्ट आए होंगे, महंगे गिफ्ट भी आए होंगे, और अब कई लोग ऐसे हैं जो शादियों के सीज़न में प्रवेश कर रहे हैं, नवंबर में ढेर सारी शादियां भी होने वाली है, तो वहाँ भी ढेर सारे गिफ्ट आएंगे। तो गिफ्ट तो मिलने पे तो बड़ी खुशी होती है, लेकिन कई बार लोग income tax को भूल जाते हैं। तो कोहली साहब, क्या गिफ्ट पे भी income tax की नज़र रहती है?
मैं चार पांच कैटेगरीज में ये सारे नियम आपने जितनी बातें बोली कवर कर देता हूँ। पहले तो अगर आपको रिश्तेदारों से गिफ्ट आते हैं, हम पहले इसको कई बार डिस्कस कर चुके हैं, शादी ब्याह पे आए या दिवाली किसी त्यौहार पर आए, वो कितने का भी है उसमें आपको पता है वो जो 56 टू में स्टैंडर्ड रिश्तेदारों की लिस्ट है जिसमें मदर फादर बहन भाई चाचा, हाँ मतलब उसमें रिलेटिव्स होते हैं।
कितने का भी है? मोटा मोटी सारे उसमें शामिल हो जाते
उसके बाद जो शादी ब्याह पे आते हैं लक्ष्मण, शादी
नहीं, इसको साफ कर दो, रिश्तेदारों से कोई भी गिफ्ट आए, कितने के भी गिफ्ट आए, income tax, इनकम
कितना भी कभी आए उसमें कोई, हाँ बस सिर्फ आना चाहिए चेक से, कैश कैश का अवॉइड करिए जी।
income tax का कोई झंझट नहीं है। अब दूसरी कैटेगरी क्या है?
अब दूसरा, जब आप स्टेज पे खड़े हो जाते हैं ना शादी में, आप देखो दूल्हा दुल्हन खड़े हुए हैं, स्टेज सजी हुई है और जाके वो जो लिफाफे दिए जाते हैं और एक वो कोई आंटी भी खड़ी होती हैं, वो लिफाफे उसमें इकट्ठे करते जाती हैं।
रखी रहती।
तो वेडिंग के मौके पे जितने भी गिफ्ट आते हैं, बहुत अच्छी बात यह है कि वो बिल्कुल भी टैक्सेबल नहीं है। पर किसके लिए? सिर्फ दूल्हा दुल्हन के लिए, ये ध्यान रखना पड़ेगा।
अच्छा,
दूल्हा और दुल्हन को जितना भी शादी के मौके पे गिफ्ट आ रहा है वो टैक्सेबल नहीं है। अब यहाँ सवाल आया कि दूल्हे साहब के पिताजी को या दुल्हन की माताजी को किसी को बड़ा गिफ्ट आ गया, उसमें सिर्फ पचास हजार रुपए तक की एग्जेम्पशन है।
ये बड़ा दिलचस्प है कि दूल्हा दुल्हन को गिफ्ट मिला और कोई दूल्हे की माँ या सास सोचे मैं अपने पास रख रख नहीं सकती।
हमने उससे उससे ले ले आगे, दुल्हन से ले ले या दूल्हे से ले ले, पर सीधा अगर उनको आ रहा है, अभी तो बड़ी मान्यताएं, बड़ी परंपरा, रीति रिवाज होते हैं जहां लोगों को बड़े बड़े गिफ्ट आते हैं, तो पचास हजार से ऊपर अगर आप दूल्हा दुल्हन के अलावा वेडिंग में गिफ्ट आ रहा है तो वो टैक्सेबल हो जाएगा।
अच्छा, तो फिर
इसका ध्यान रखिएगा। लोग उठा के सीधा बैंक में जमा कर देते हैं, बैंक में भी आ जाता है कई दफे, तो उस पर कल को टैक्स का नोटिस आ सकता है। और चौथी बात इसमें ध्यान रखने वाली लक्ष्मण ये है कि इस पे से आने वाली जो इनकम होती है, मैंने कुछ लोगों को देखा वो कि ये तो गिफ्ट आया था, ये तो माफ था, तो इस पे इनकम भी माफ होगी, उस पे होने वाली इनकम टैक्सेबल है। आप उस गिफ्ट को कहीं निवेश कर रहे हैं कि आपने गिफ्ट आया और कहीं निवेश किया कि भैया ये तो एग्जेम्प्ट गिफ्ट था तो इस पे तो पैसे देने बनते नहीं, तो इनकम उसकी टैक्सेबल है।
ओ, ये बहुत बड़ा पेज है ये
और आखिरी बात लक्ष्मण ध्यान देने वाली बात है कि डिस्क्लोजर इसका करना जरूरी है। उन गिफ्ट को एक आयकर रिटर्न में एक स्केड्यूल होता है जिसको हम स्केड्यूल ई आई कहते हैं, उसको कहते हैं एग्जेम्प्ट इनकम।
ई आई।
इन गिफ्ट्स को वहां पर दिखाना जरूरी है क्योंकि ये आपकी एग्जेम्प्ट इनकम है। मैं उन गिफ्ट्स की बात कर रहा हूं जो दूल्हा दुल्हन को आए हैं या जो पचास हजार के अंदर बाकी के रिश्तेदारों को गिफ्ट आए हैं, उनको आप आयकर रिटर्न में दिखाएं, वरना कल को ये अमाउंट जब आपसे पूछा जाएगा आपके स्टेटमेंट में कि कहां से आया, तो आप पे ये इल्जाम लग सकता है कि ये तो आपने डिस्क्लोज ही नहीं किया है आज तक।
चलिए, तो इन सारी चीज़ों का ख्याल रखिएगा, गिफ्ट मिलने की खुशी में इन नियमों को भूल मत जाइएगा। हालांकि कोई पेंच आएगा तो हम लोग बैठे हुए हैं, tax at Moneycontrol dot com पर आप लिखिएगा। और फिलहाल वक्त है छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद बताएंगे कमर्शियल प्रॉपर्टी पर जीएसटी की क्या है बारीकियां, बताएंगे छोटे से ब्रेक के बाद। चलिए अब सीधा चलते हैं हिसार, जहां से चिराग सिंघल साहब हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं। सिंघल साहब नमस्कार, क्या सवाल आपके पास?
नमस्कार। मैं ये सबमिशन थी मेरी कि हम ना जीएसटी रजिस्टर्ड डीलर नहीं है और मैंने दो कमर्शियल प्रॉपर्टी रेंट आउट की हुई है और दोनों रजिस्टर्ड डीलर हैं अंडर जीएसटी जो है।
हम्म हम्म हम्म
मेरी इनकम पहले 20 लाख रुपए से कम थी, इस साल 20 लाख रुपए एनुअली होने की उम्मीद है। मेरी क्या लायबिलिटी है और टैक्स कौन पे करेगा?
हम्म चलिए, सबसे खुशी की बात है कि आपकी आमदनी बढ़ने की उम्मीद आपको है।
जी
So nice of you.
अब यह है कि ये GST रजिस्टर्ड नहीं है, जो उनको रेंट आउट किया वो जीएसटी रजिस्टर्ड है।
जी हाँ चिराग जी, तो इसमें आपको मैं कानून बता देता हूँ क्या कहता है जीएसटी का कि जब आपकी 20 लाख क्रॉस होगी, जिस भी दिन आपकी 20 साल 20 लाख क्रॉस होगी, उसके 30 दिन के अंदर आपको जीएसटी रजिस्ट्रेशन ले लेना चाहिए, ये मैंडेटरी है। और जैसे ही आप जीएसटी रजिस्ट्रेशन लेंगे तो जीएसटी उस दिन से लगना शुरू हो जाएगा। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो एक तो जीएसटी में वायलेशन हो जाएगा, क्योंकि आप जीएसटी रजिस्ट्रेशन के जो नियम है उनका उल्लंघन हो जाएगा। जहां तक उनकी बात है, आपके टेनेंट्स की बात है, तो वो फिर उसको रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में, अभी एक दस दो हज़ार चौबीस से ही लक्ष्मण सर्कुलर आया है।
इस पर हम लोगों ने काफ़ी डिटेल में चर्चा भी किया।
जी जी, तो उसमें आपको रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म से फिर वो लगाना पड़ेगा। फिलहाल आप तो अपने लिए पूछ रहे हैं, उनकी अभी हम बात नहीं करते। तो जिस दिन ये 20 लाख क्रॉस होगा चिराग जी, उससे 30 दिन के अंदर आपको रजिस्ट्रेशन लेना चाहिए और जीएसटी लगाना शुरू कर देना चाहिए उन रेंट पर, दोनों ही शख्स पर।
अगर किसी भी सूरत में कहीं ऐसा हुआ कि 20 लाख क्रॉस नहीं किए तब इनको जीएसटी रजिस्ट्रेशन लेना मैंडेटरी नहीं है, तो फिर ऐसी सूरत में जीएसटी कैसे लेगा?
जी नहीं,
आरसीएम के तहत सामने वाला लेगा?
नहीं, अगर अगर ये 20 लाख क्रॉस ही नहीं कर रहे हैं तो फिर आरसीएम की जरूरत नहीं है। आरसीएम की
नहीं, जो जो इनका टेनेंट है
जो टेनेंट है आरसीएम में, अगर वो अगर वो करना चाहता है वो ले, वो अपना करेगा, पर एप्लीकेबल ही नहीं है इनके ऊपर। अगर 20 लाख आपकी नहीं है तो आप जीएसटी के दायरे में ही नहीं आते हैं। तो दायरे में अभी तक आप, जैसा कि ये बता रहे हैं, अभी तक चिराग जी आप दायरे में नहीं थे, पर यह ध्यान रखिएगा कि जब भी आप कह रहे हैं ना उम्मीद है आपको, तो रेंट में तो क्या होता है कि आप कैलकुलेट कर सकते हैं कि किस महीने में जाके बनेगा, तो आप उस महीने के 30 दिन के अंदर आपको रजिस्ट्रेशन ले लेना चाहिए।
जीएसटी के दायरे में। चलिए, उम्मीद करता हूँ चिराग जी कि आपकी उलझनें दूर हो गई होंगी। और टैक्स गुरू, हाँ।
नहीं नहीं, इसमें क्या होता है जी, कई बार कोई टेनेंट खाली करके चला जाता है बीच में, तो हमारा किराया तो फिर रेंटल इनकम तो कम हो जाएगी हमारी, उस उस पोजीशन में क्या करेंगे?
जी जी। नहीं तो फिर आप वेट करिएगा जब तक 20, मैंने तो आपको पहले ही कहा कि अगर 20 लाख नहीं होता है तो आप दायरे से बाहर रहते हैं। जब भी फिर नया टेनेंट आएगा और 20 लाख उस साल में होगी तो फिर आप उसको रजिस्ट्रेशन 30 दिन के अंदर ले लीजिएगा। मैंने आपको इसीलिए एक थ्रेशोल्ड बता दिया।
ठीक है, तो मतलब इंतजार कर लीजिए, जब बीस लाख होगा तब फिर रजिस्ट्रेशन उस पर लीजिएगा। तो कोहली साहब, बहुत बहुत धन्यवाद सभी सवालों का जवाब देने के लिए। और टैक्स गुरु में फिलहाल इतना ही। आपके पास कोई भी सवाल हो आप हमें लिख लीजिए tax at money control dot com पर, और अपने सवाल के साथ अपना नाम और मोबाइल नंबर लिखना ना भूलें। देखते रहिए सीएनबीसी आवाज़। नमस्कार।